हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं लेके आई हूँ ढाबा स्टाइल बटर पनीर की रेसिपी। आप अगर इस तरह से बनाओगे तो ये बिल्कुल ही ढाबा स्टाइल टेस्ट आएगा, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो तेल हल्का सा गर्म हो गया है तो हम 10 से 15 काजू तेल में डालेंगे। साथ में हम पाँच से छः कलियाँ लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार से पाँच लाल मिर्च और साथ में ये दो मीडियम साइज़ के प्याज हैं जिसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है, वो डालेंगे और इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें छः टमाटर डालेंगे। तो ये छः मीडियम साइज़ के टमाटर हैं। टमाटर को हमने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है, वो डाला है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और ढक्कन ढक के हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि हमारा टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गया है। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो इसका एक स्मूथ सा पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। चलिए फिर से हम कढ़ाई चढ़ाते हैं और इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। तो घी हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये एक आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर है वो डाला है। साथ में एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला हल्का सा फ्राई करेंगे। तो 10 सेकंड तक इसे फ्राई करना है। अब हम इसमें कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और साथ में आधा चम्मच कसूरी मेथी और इसे भी हम 10 से 12 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। गैस को हमने स्लो रखा है, गैस को स्लो ही रखें नहीं तो जल जाएगा। अब हम पेस्ट डालेंगे जो हमने बना के रखा था। साथ में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसे स्लो आंच पे 10 से 15 मिनट तक पका लेंगे। इससे ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनती है।
अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। चलिए फिर से इसे ढक देते हैं और इसे पाँच मिनट तक हम मीडियम आंच पर पकाएँगे। ये देखिए पाँच मिनट हो गया है। इसे चला लें। ग्रेवी को आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे। तो दो चम्मच हम यहाँ पे क्रीम डालेंगे। इसे मिक्स करें। यहाँ पे हमने एक चम्मच चीनी भी डाला था। और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। देख सकते हैं ग्रेवी हमारी कितनी अच्छी बनके तैयार हो गई है। चलिए अब हम इसमें पनीर डालते हैं। तो यहाँ पे हमने 300 ग्राम पनीर लिया है और इसे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढक के फिर से दो से तीन मिनट तक पका लेंगे ताकि पनीर अच्छे से ग्रेवी में मिक्स हो जाए। बस बटर पनीर हमारा बनके तैयार है। तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें ऊपर से एक टुकड़ा मक्खन का डालेंगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगा। ये देखिए इसकी ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है। अगर आपको ये बटर पनीर की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।